गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम लोग देखेंगे Rainbow class four lesson eleven Sunil learns a lessons. इसके पहले वाले वीडियो में हमने इसका अर्थ बताया था और डिफ़िकल्ट वर्ड्स मीनिंग बताई थी। आज हम लोग इसकी एक्सरसाइज देखेंगे और इसमें ये जो बुक में वर्ड मीनिंग दी गई है न्यू वर्ड्स, इसमें बच्चों एक चीज़ ध्यान देना, ये जो अशेम्ड लिखा है, अशेम्ड मीन होता है लज्जित होना, शर्मिंदगी होता है और इसमें ये ये मिस्टेक है, मिसप्रिंट हुआ है, तो यहाँ पे शर्मिंदा होना या शर्मिंदगी लिख देना, ये ये होगा। स्लिप्ड, स्लिप्ड मीन फिसलना होता है, फिसला यानी स्लिप्ड होना चाहिए, यहाँ पर गलत है और बाकी तो सब सही है। इसके बाद आज हम देखेंगे इसमें कॉम्प्रहेंशन क्वेश्चंस एक्सरसाइज पे हम आते हैं। What did Sunil father give him, Sunil के पिता ने उसे क्या दिया? तो इसका आंसर हम देखते हैं। पहले का आंसर है Sunil's fathers gave him a banana to eat, Sunil के पिता ने उसे बनाना खाने के लिए दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number B, how did the old man get hurt, बूढ़े आदमी को चोट कैसे लगी? तो आंसर इसका है number B, the old man slipped, oh sorry, the old man stepped on the banana peel and slipped and got hurt. यहाँ पर ये बिंदी बाई मिस्टेक से लग गई है, पहले से लगी गई है, ये स्टेप्ड है, S T E double P E D बच्चों इसको लिखना, स्टेप्ड। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सी देखते हैं। Where did Sunil and his father take the old man, उसके मतलब सुनील और उसके पिता उन बूढ़े आदमी को कहाँ ले गए? तो आंसर इसका देखते हैं क्वेश्चन नंबर सी का, Sunil and his father took the old man to his home, यानी उनके पिता सुनील और उनके पिता उन्हें बूढ़े आदमी को उनके घर ले गए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, did Sunil feel sorry for his actions, क्या सुनील ने इस कार्य के लिए सारी अपना मतलब क्षमा किया, मतलब अनुभव किया? तो इसके लिए है yes, Sunil feel sorry for his action, इसके लिए उसने माफ़ी मांगी। और इसके बाद अगला है where should the he throw rubbish and why. Rubbish mean क्या होता है? रबिश मीन भी कूड़ा करकट होता है, इसमें इसके पहले वेस्ट आया था लेसन में। तो where would we throw rubbish and why, हमें कूड़ा करकट कहाँ फेंकना चाहिए और क्यों? तो इसका आंसर देखते हैं, we should throw rubbish in the dustbin, यानी हमें कूड़ा करकट हमेशा कूड़ेदान में ही फेंकना चाहिए। Because it is the proper place To throw all kinds of waste सभी प्रकार के जो कूड़ा करकट होता है, जो वेस्ट होता है, उसे फेंकने का एक उचित स्थान होता है। इसके बाद आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन इसमें वर्ड पावर है। Practice word power rearrange the words in the alphabetical order. Alphabeticals means बच्चों जैसे A B C D E F G H जो वर्ड जो आर्डर होता है, उसी आर्डर में हम इसको अरेंज करना है हमको। तो इसमें हम देखेंगे कि जैसे ए बी सी डी से हम इसको काउंट कर लेंगे, जो वर्ड पहले आएगा हम उसको उसी, उसको पहले बॉक्स में लिखेंगे। तो यानी अल्फ़ाबेटिकल आर्डर्स मीन्स जो हम ए टू जेड अल्फ़ाबेट होता है, उसी के अकॉर्डिंग इसको हमें अरेंज करनी है। तो जैसे इसमें हम देखिए कर किए हैं, इसको ध्यान दो। बेट, लेट और ये क्या लिखा है, मेट और सेट। तो ये हो गया। इसी तरह से टाल, फाल, बॉल, वॉल। तो सबसे पहले क्या आएगा, बॉल आएगा, बी आता है, ए बी बी आता है, तो हमने बॉल लिख दिया। इसके बाद क्या आएगा, फॉल आएगा, फॉल लिख दिया। और फॉल के बाद फिर टॉल आएगा और इसके बाद फिर क्या आएगा, वॉल आएगा। उसी तरह से सी ऑप्शन में देखते हैं, डार्क, लार्क, मार्क, बार्क। तो इसमें भी सबसे पहले बी आएगा, बार्क लिख दिया है। और बी के बाद क्या आता है, डी आता है, डी लिख दिया, डार्क हो गया। और डी के बाद क्या आएगा, एल आएगा, तो लार, लार्क लिख दिया, वो लार्क लिख दिया, इसके बाद मार्क लिख दिया। तो इस तरह से हमने अल्फ़ाबेटिकल आर्डर्स में इसको अरेंज करनी है, हमें लिखनी है। इसी तरह पा, रा, सा, ला, तो ये क्या हो जाएगा, सबसे पहले ए बी सी डी पढ़ोगे तो कौन सा वर्ड आएगा, सबसे पहले एल आएगा, I J K L M N O P, तो एल आया, तो इसमें हमने क्या लिख दिया, लॉ लिख दिया। इसके बाद फिर प लिख दिया, पा के बाद फिर क्या लिखा, सा।